Hello viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही आसानी से झटपट सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाले हेल्दी और टेस्टी मुरमुरे और गुड़ के लड्डू की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मुरमुरे के लड्डू बनाने के लिए हम सबसे पहले मुरमुरे रोस्ट कर लेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर 100 ग्राम मुरमुरे लिए हैं। इन्हें हम पैन में ऐड करके लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर तब तक रोस्ट करेंगे जब तक ये थोड़े क्रिस्प ना हो जाए। तो देखिए, हमने इसे लगातार चलाते हुए दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लिया। अब हम इसे पैन में से निकाल लेंगे। अब हम उसी पैन में ऐड करेंगे एक टीस्पून घी। देखिए, घी यहाँ पर बिल्कुल optional है, अगर आप ना ऐड करना चाहें तो इसे स्किप कर दें, लेकिन थोड़ा सा घी ऐड करने से लड्डू का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। घी जब मेल्ट होने लगेगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे गुड़। तो हमने 100 ग्राम मुरमुरे के लिए 250 ग्राम गुड़ लिया है। तो इन लड्डुओं को बनाने के लिए हम अच्छी क्वालिटी का गुड़ इस्तेमाल करेंगे। अगर आपने मिलावट वाले गुड़ का इस्तेमाल कर लिया तो लड्डू परफेक्ट नहीं बनेंगे। गुड़ ऐड करने के बाद हम इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर पकाएंगे। आप देख सकते हैं कि गुड़ थोड़ा मेल्ट होने लगा है, लेकिन अभी हमें इसे लो फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक इसमें से झाग ना बनने लगे। गुड़ हमारी सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद है ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन बच्चे इसे खाना पसंद नहीं करते। तो आप उनको जब इस तरह से लड्डू बनाकर देंगे तो वो बहुत ही शौक़ से खाएंगे। तो गुड़ में जब इस तरह से झाग बनने लगे तब तक हम इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो गुड़ को हमने लो फ्लेम पर तकरीबन दो मिनट के लिए पकाया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और हमने जो मुरमुरे रोस्ट करके रखे हुए हैं उसे इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, हमने मुरमुरे और गुड़ को अच्छे से मिक्स कर लिया है। हम इसे ठंडा नहीं करेंगे। अगर हमने इसे ठंडा कर लिया तो इसके लड्डू नहीं बनेंगे, इसलिए हम तुरंत ही इसके लड्डू बनाएंगे। तो इसके लड्डू बनाने के लिए हम हाथों पर पानी लगा लेंगे, क्योंकि गुड़ बहुत गर्म है और पानी लगाने से इसकी बाइंडिंग भी अच्छे से हो जाएगी और हाथ जलेंगे भी नहीं। और इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेकर हम इस तरह से इसका लड्डू बना लेंगे। देखिए, हम यहाँ पर थोड़ी छोटी साइज़ के लड्डू बना रहे हैं। आप मीडियम साइज़ के या तो फिर बड़ी साइज़ के लड्डू भी बना सकते हैं, लेकिन इस स्टेज पर बहुत ध्यान रखेंगे। ये बहुत गर्म है तो सावधानी से लड्डू बनाएंगे और इसे ठंडा नहीं होने देंगे। ठंडा होने से पहले ही हम इसके सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे।
तो खाने के लिए तैयार है हेल्दी और टेस्टी Murmura ke laddu. इन लड्डुओं को आप किसी एयर टाइट कंटेनर में रख के दो हफ्ते तक स्टोर भी कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।